हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए शुरुआत करते हैं एक और नए लेक्चर में जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जो आपको MPPAT, CGPAT, ICAR किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो बच्चों पहला क्वेश्चन आपका जो स्टार्ट होने वाला है वो है कि प्रोटीन्स आर बायोपॉलीमर। प्रोटीन क्या होते हैं बच्चों? बायोपॉलीमर होते हैं। The protein structure is the studies at four different level. चार स्ट्रक्चरों में इसको बांटा जाता है प्रोटीन की लेयरों को। What does the secondary structure of protein refer to? जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी होते हैं, वो स्ट्रक्चर कैसे होते हैं? तो बोले प्रोटीन बायोपॉलीमर से प्रोटीन संरचना का चार अलग अलग स्तरों पर अध्ययन किया जाता है। तो बोले प्रोटीन की जो द्वितीय संरचना है ये किससे संबंधित है? पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है बच्चों। तो बोले क्या है ये? बोले सर ठीक है, ये क्या है हमारा आंसर क्या है? The manner in which the polypeptide chain are, ठीक है, folded to gives its a shape. इसे आकार देने के लिए, इसे आकार देने के लिए वह तरीका जिसमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को मोड़ा जाता है। आपने जब ये चेन देखा होगा बच्चों, प्रोटीन की चेन हमारे शरीर में कुछ इस तरीके से आपको नजर आती है, इस तरीके से एक चेन बनी हुई होती है, ठीक है, एक चेन बनी होती है इस लेवल की बच्चों, इस टाइप से एक चेन की लेवल होती है। ये, ये पॉलीपेप्टाइड की आपकी क्या देखने को मिलती है, प्रोटीन की आपको चेन देखने को मिलती है। तो वो प्रोटीन का जो तरीका होता है, वो सेकेंडरी लेवल का जो तरीका होता है वो होता है आपका श्रृंखला को मोड़ने के लिए, पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को मोड़ने के लिए। याद रखेंगे तो आपको यहाँ से क्वेश्चन क्या तैयार करना है बच्चों कि प्रोटीन की संरचना के जो चार स्ट्रक्चर हैं, चार जो स्तर हैं, ये आपको पता होना चाहिए कौन से स्तर में क्या होता है। तो आप इसे भी तैयार करके रखेंगे साथ हाथ ही हाथ। तो बच्चों देखिए क्या होता है, प्रोटीन की जो संरचना होती है वो होती है प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ, मतलब आपकी प्राइमरी, सेकेंडरी, ठीक है, टर्शरी और ठीक है क्वाटरनरी। तो ये चार आपकी क्या होती है बच्चों, प्रोटीन की संरचना होती है। इन चारों के बारे में आपको पता होना चाहिए और करेक्ट आंसर आपने देखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर आपका जो नेक्स्ट है हमारा आज का सेकंड क्वेश्चन, तो among all the four organelles listed below, नीचे दिए गए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें क्या बताना है, वन कॉमन, ठीक है, features, choose one organelle does not share this common feature, मतलब तीन सही है एक गलत है, जो कौन सा सही है कौन सा गलत है आपको बताना है। बोले केंद्रक, ठीक है, ये क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया ये क्या है, हरित लवक क्या है। तो ये तीनों चीजें जो होती बच्चों ये हमें देखने को मिलती हैं किसमें, हमारे गुणसूत्र में, हमारे क्रोमोसोम में देखने को मिलती है। किसमें देखने को मिलती है बच्चों ये तीनों चीजें हमें? बोले सर ये हमें हमारे गुणसूत्र में देखने को मिलती है, लेकिन ये तारक केंद्र जिसे हम लोग सेंट्रियोल कहते हैं। बोले सर ये होता है कंकाल, ये कंकाल का एक स्ट्रक्चर होता है हमारा, ठीक है, कोशिका कंकाल में काम आता है। तो उसकी डेफिनेशन देख लीजिए आप लोग जरा। A nucleus is a membrane bounded organelle that contain the cell chromosome, है ना। एक नाभिक एक झिल्ली बाध्य अंग है जिसमें कोशिका के गुणसूत्र होते हैं, मतलब उसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं। ये न्यूक्लियस की डेफिनेशन हो गई, ठीक है। आंसर तो इसका क्या है बच्चों, सेंट्रियोल ऑलरेडी है। चलिए इसमें आगे बात करते हैं। बोले सर तारक केंद्रक क्या होता है? तो बोले सर कोशिका के कंकाल प्रणाली के रूप में कार्य करता है। कोशिका का क्या होता है बच्चों, ये कंकाल माना जाता है, कंकाल प्रणाली के जैसे कार्य करता है। Centriole play a role organism, ठीक है, microtubule that serve as a skeletal system के जैसे काम करता है। बोले सर माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है? बोले सर इसे हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं बच्चों, ऊर्जा ग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इसे, ऊर्जा ग्रह कहते हैं, ठीक है। तो mitochondria DNA is the small circular microsome found inside mitochondria. Mitochondria क्या होता है बच्चों, पावर ऑफ, ठीक है, power house of the cell कहलाता है। और ये का, इसमें क्या होता है बच्चों, ये डीएनए में देखने को मिलता है। तो बच्चों कहीं ना कहीं इसमें गुणसूत्र होता है। न्यूक्लियस में भी क्या होता है, केंद्रक क्या होता है बच्चों, गुणसूत्र, गुणसूत्रों को बताता है आपको। माइटोकॉन्ड्रिया भी किसको बताता है बच्चों, डीएनए आरएनए, मतलब ये भी गुणसूत्र को दर्शाता है। क्लोरोप्लास्ट क्या होता है बच्चों, हरित लवक। बोले द यूजुअली, ठीक है, many copies of DNA of single mitochondrial, मतलब ये कहीं ना कहीं हरित लवक, माइटोकॉन्ड्रिया और केंद्रक, ये किसके उदाहरण थे बच्चों आपके? बोले सर गुणसूत्र से कहीं ना कहीं रिलेटेड थे, लेकिन जो तारक केंद्र था ये गुणसूत्र से रिलेटेड नहीं था, इसलिए वो करेक्ट आंसर हुआ, क्योंकि आपको बताना था कि कौन से सही है और कौन से गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, इसमें एक मैथ्स का क्वेश्चन आया हुआ है पेपर में आपको। बोले टेन थीटा बराबर चार बटे तीन, tan theta equal to four by three, तो आपको sine theta plus cos theta upon sine theta minus cos theta का मान ज्ञात करना है। मतलब आपका जो करेक्ट आंसर आ रहा है वो सात बटे एक आ रहा है। बोले सर कैसे आएगा, इस पर हम चर्चाएं करेंगे। तो बच्चों इस ऐसे क्वेश्चन जब भी आएंगे आपको कि साइन थीटा कॉस थीटा बराबर कुछ दिया हुआ है, कल को मान चलो आपको साइन थीटा बराबर कुछ दे दिया जाए या आपको कॉस थीटा बराबर कुछ दे दिया जाए, तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए बच्चों आपको यूज करना पड़ेगा पाइथागोरस थ्योरम। इसकी बात होगी बच्चों यहाँ पर। बोले सर यहाँ पर हम बात करेंगे पाइथागोरस प्रमेय। तो सर पाइथागोरस प्रमेय नाम सुना है सब लोगों ने, पढ़ा हुआ है। बोले क्या होता है? बोले सर पाइथागोरस प्रमेय होता है हमारा कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। ओके, ये आपने देखा हुआ है। बोले सर इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आंसर लाकर बता रहे हैं बच्चों। ये क्वेश्चन आपको 100% एक क्वेश्चन पेपर में आना है। बोले सर इस वाले भाग को क्या कहते हैं? बोले सर इसे हम लोग कहते हैं कर्ण। इसे क्या कहते हैं बच्चों? बोले सर इसे हम लोग कहते हैं लंब। इस वाले भाग को क्या कहते हैं बच्चों? आधार। इसी को यदि इंग्लिश में लिखेंगे बच्चों तो क्या होता है हमारा? बोले सर ये हो जाता हमारा बेस, ये हो जाता हमारा परपेंडिकुलर, ये हो जाता हमारा हाइपोटेनस। तो इसकी ट्रिक भी बच्चों आपको तैयार करने की।
इस पर हम वैल्यू पुटअप करेंगे अभी, मतलब ये हो जाता है हमारा एच का स्क्वायर इक्वल टू पी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। ये हमारी ट्रिक है। बोले यस सर। तो इसको हमको याद रखना भाई, टेन थीटा निकालना। बोले टेन थीटा क्या होता है बच्चों, तो एक ट्रिक आपने नाम सुना होगा बच्चों, कौन सी वाली, लाल बटे कक्का या पंडित बद्री प्रसाद हरि हरि बोल सोना चांदी तोल। लाल बटे कक्का या तो पंडित बद्री प्रसाद हरि हरि बोल सोना चांदी तोल। ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ट्रिक है और ये हिंदी मीडियम वालों के लिए ट्रिक है। बोले सर पहले वाले में क्या आता है, बोले सर ये वैल्यू होती है साइन की। यदि आपसे कोई पूछे साइन थीटा बराबर क्या, एल मतलब लंब और के मतलब कर्ण। बोले सर क्या हो गया, बोले सर लंब बटे क्या हो गया आपका, बोले सर कर्ण हो गया। वहीं पर यदि आपको कॉस का पूछे, ये साइन का है साइन थीटा, बाजू वाला किसका, ए बटे के किसका, बोले सर कॉस का, ए मतलब आधार और के मतलब क्या हो गया आपका, कर्ण हो गया। बोले यस सर। इंग्लिश में वही ट्रिक क्या हो जाएगी आपकी, पी बटे एच किसके लिए हो जाएगा, बोले सर पी बटे एच हो जाएगा साइन के लिए। कॉस के लिए क्या हो जाएगा, बी बटे एच हो जाएगा। कॉस के लिए क्या हो जाएगा बच्चों आपका, बी बटे एच हो जाएगा। बोले यस सर। तो टेन के लिए क्या होना चाहिए, बोले सर टेन के लिए होगा पी बटे बी, पी बटे ये पी बटे बी। तो सर पी का मान क्या निकल कर आ रहा है, बोले सर चार। पी का मान कितना आ रहा है, लंब कितना आ रहा है, बोले सर ये चार। ओके, बी, बी मतलब बेस, बेस कितना निकल कर आ रहा है, तीन। बोले सर हिंदी में देखोगे तो क्या होगा, आधार, लंब बटे आधार। साइन थीटा का मान कितना होता है, बोले सर साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। तो ऊपर क्या था चार, तो लंब हो गया, सॉरी लंब हो गया चार आपका, और नीचे था तीन, तीन था आधार। क्लियर हो रहा है बच्चों सभी को? यदि कोई डाउट्स हैं तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। तो चलिए वैल्यू पुटअप कर देते हैं फॉर्मूले में। यहाँ से हम बोले एच का स्क्वायर मतलब कर्ण का स्क्वायर, कर्ण दिया क्या, बोले सर नहीं दिया, तो कर्ण जैसे का वैसा, कर्ण का स्क्वायर का कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब मतलब पी, पी का मान कितना है, बोले सर पी है चार, ये देखिए चार, तो बोले सर चार का स्क्वायर प्लस आधार, आधार कितना था, बोले सर तीन दिया हुआ था, बोले सर तीन का स्क्वायर रख दिए, तो क्या हो गया बच्चों आपका कर्ण मतलब आपका क्या हो गया हाइपोटेनस, निकालना है आपको। चार का स्क्वायर बोले सर चार गुणे चार सोलह हो जाएगा, तीन का स्क्वायर कितना हो गया नौ, चार का स्क्वायर मतलब आठ नहीं होगा, चार का स्क्वायर मतलब होता है चार गुणे चार बराबर सोलह, तीन का स्क्वायर मतलब तीन गुणे तीन होता मतलब नौ, याद रखेंगे आप लोग। तो सर दोनों मिला के हो गया ये पच्चीस, कितना हो गया बोले, बोले सर पच्चीस हो गया हमारे, किसका, बोले कर्ण का स्क्वायर कितना निकल कर हो गया, बोले सर पच्चीस आया, स्क्वायर आया है, ठीक है, क्या आया, स्क्वायर आया। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम आगे और सॉल्व करते हैं कंटिन्यू, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था आपका, तो सर हमारा क्या निकल कर आ गया, कर्ण निकल कर आ गया, ठीक है, कर्ण का स्क्वायर निकल कर आया, कर्ण का स्क्वायर निकल कर आया, कितना निकल कर आया, बोले सर पच्चीस निकल कर आया। स्क्वायर हटा तो क्या लग जाएगा बच्चों, रूट लग जाएगा, स्क्वायर हटा तो क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, रूट पच्चीस। और आपको पता है बच्चों रूट पच्चीस किसका स्क्वायर होता है, सर पांच का, पांच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, तो पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, और ये रूट का रूट, स्क्वायर से रूट कटा, तो आपको कर्ण का मान कितना आ गया, बोले सर कर्ण का मान हमारा निकल कर आ गया है पाँच निकल कर आ गया, और यही आपका क्या हो गया है, एक आंसर बन गया कर्ण का। तो आपके पास में फॉर्मूला था, बोले सर क्या फॉर्मूला था हमारे पास में, बोले सर हमारे पास में था, ठीक है, लंब था, आधार था, कर्ण नहीं था, कर्ण निकल कर आ गया पाँच। कर्ण कितना निकल कर आ गया बच्चों, बोले बोले सर पाँच निकल कर आ गया। बोले चलिए ठीक है, ठीक है, क्या निकल कर आ गया, बोले हमारा पाँच निकल कर आ गया। डायग्राम बनाएंगे जरा, बोले क्या डायग्राम बनाना है आपको, तो बोले सर एक डायग्राम बनाते हैं ये, इसमें आपने सब लिखा हुआ था, कर्ण का स्क्वायर लिखा था, यहाँ आपने आधार लिखा था, यहाँ आपने क्या लिखा था बच्चों, लंब लिखा हुआ था। लंब आपका चार था, आधार आपका तीन था, कर्ण आपने निकाल कर लाए थे पाँच। बोले यस सर। आपको इसमें वैल्यू पुटअप करना साइन थीटा की, किसकी, साइन थीटा की। तो बोलो साइन थीटा क्या होता है ट्रिक से, बोले सर ट्रिक थी हमारी लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का ट्रिक थी, या तो क्या था बच्चों हमारा, बोले सर पंडित बद्री प्रसाद हरि हरि बोल, ये भी ट्रिक थी। तो भाई हमें साइन निकालना है, साइन मतलब पहला वाला मान, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, मतलब इसकी ट्रिक क्या थी बच्चों आपकी, एल अपॉन के था। तो एल का मान कितना है बच्चों, बोले सर एल मतलब लंब, लंब कितना है बोले सर चार, इंग्लिश में पी अपॉन एच था, इंग्लिश में क्या था पी अपॉन एच, इंग्लिश में भी देखोगे तो क्या लिख सकते हो बच्चों आप इसको, बोले सर इसे लिख सकते हैं हम लोग पी अपॉन एच। तो पी मतलब परपेंडिकुलर कितना है बोले सर चार, लंब चार और कर्ण कितना पाँच, तो चार बटे पाँच हो गया। बोले ओके सर क्लियर है। फिर आपको क्या रखना बच्चों फॉर्मूले में कॉस थीटा भी रखना था, तो कॉस थीटा का भी मान निकालना पड़ेगा। कॉस थीटा बराबर, कॉस थीटा क्या होता है बच्चों, बोले सर आधार बटे कर्ण, सेकंड वाला होता है कॉस, बोले क्या होता है बच्चों आधार बटे कर्ण होता है, मतलब आपके जो आपका बी अपॉन एच है। आधार कितना हो गया मतलब आपका, बोले सर तीन, और आपका एच मतलब क्या हो गया बच्चों कर्ण, कर्ण कितना पाँच, तो तीन बटे पाँच आ गया, कितना आ गया बच्चों तीन बटे पाँच आपका यहाँ पर निकल कर आ गया। तो ये आ गया साइन का मान आ गया चार बटे पाँच और कॉस का मान आ गया तीन बटे पाँच। आपको वो वैल्यू यहाँ पुटअप करना है, चलिए रख देते हैं फॉर्मूले में वैल्यू, ठीक है। इतना आपका ये सब पूरा रफ था ये वैल्यू निकालने के लिए, आपको यदि समझ में नहीं आया तो आप पूछिएगा बच्चों, काफी अच्छे तरीके से हम आपको बता रहे हैं। कोई डाउट है तो आप वीडियो पॉज करके एक बार रिपीट देखिएगा। साइन थीटा का मान कितना बोल सर चार बटे पाँच, ओके, प्लस कॉस तीन बटे पाँच, फिर अपॉन में क्या बच्चों साइन थीटा मतलब चार बटे पाँच माइनस कॉस का मान कितना है तीन बटे पाँच, ये रख दिया आपने। बोले सर ऊपर एलसीएम क्या आएगा, बोले पाँच ही आएगा, क्यों, क्योंकि ऊपर का देखो सेम है एलसीएम दोनों में पाँच, तो ऊपर वाले नंबर जैसे के वैसे ती चार प्लस यहाँ पर क्या लिखा था तीन जैसे के वैसे, यहाँ भी एलसीएम नीचे सेम ही सेम है, ठीक है, यहाँ भी पाँच जैसे का वैसा, ऊपर क्या था चार माइनस तीन, तो चार माइनस तीन जैसे का वैसा। बोले यस सर इतना क्लियर हो गया। अब आप देख सकते हैं बच्चों ऊपर चार और तीन कितना हो गया, बोले सर सात हो गया, बटे में क्या चल रहा पाँच, इसके बटे में भी देखो ऑलरेडी क्या चार में से तीन गए तो क्या बचा एक, उसके बटे में पाँच। आपको पता है बच्चों जब कोई चीज बटे के बटे में, ये बटे है उसके बटे में जब कोई चीज, ये बटे है अपॉन है, उसके बटे में भी कोई चीज आ जाती है, उसके अपॉन में कोई चीज आती है तो चीजें क्या हो जाती है बच्चों पलट जाती हैं।
तो पलट के पाँच बटे क्या हो गई, एक हो गई, पाँच से पाँच कटा, आंसर आपका कितना आ रहा, सात बटे एक आ रहा है। और यही ऑप्शन बच्चों आपने देखा होगा, ये देखिए सात बटे क्या था बच्चों आपका आंसर है। तो बच्चों आपको इसी तरीके के कंपटीशन एग्जाम में, आपके MP PAT में, ICAR में, CGPAT में, किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में आपको इस लेवल के क्वेश्चन नजर आएंगे। यदि आपकी प्रैक्टिस बहुत शानदार चल रही है घर पर तो आप बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन लगाएं, नहीं तो यदि आप बच्चों कोचिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कोचिंग करें, अपने भविष्य से खिलवाड़ ना करें। आप यदि तैयारी करना चाहते हैं तो एक बार कुछ पैसे खर्च करके तैयारी कर लीजिए, लाइफ टाइम आपको, ठीक है, उसका बेनिफिट मिलेगा, नहीं तो आपको पछतावा हाथ लगेगा। तो यदि आप तैयारी अच्छी कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप सेल्फ स्टडी कीजिए और हमारे चैनल को आप वॉच करते जाइए बच्चों, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और वीडियो को लाइक कीजिए। और यदि आप चाहते हैं कि आप जल्दी अपने आपको एक स्ट्रांग पोजीशन पर लेकर आएँ, सभी बच्चों को यदि आप पीछे छोड़ें और यदि आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोचिंग करना चाहते हैं आप कोचिंग ज्वाइन करके देखिए, एक दिन फ्री डेमो लगा कर देखिए। तो इसी के साथ आगे कंटिन्यू क्वेश्चन करते हैं। फॉर अ गार्डनर द, ठीक है, easiest way of moving the lawn mower in his garden is. यदि मान के चलो आपके पास गार्डन की आप क्या कर रहे हो, कटाई कर रहे हो, नीचे घास लगी हुई है गार्डन की, उसकी आप क्या कर रहे हो, कटाई कर रहे हो, और आपके पास में एक मशीन है जिस जो घास काटती है, तो उस मशीन को क्या करोगे, एक जगह से दूसरी जगह उठा कर ले जाओगे क्या? कि भाई आपने ये इतना बड़ा लॉन है आपके पास में और आपके पास में एक बहुत बड़ी मशीन है, ठीक है, जिसे उठा पाना इम्पॉसिबल, यहाँ मशीन चल रही है और आपको यहाँ की कटाई करना, तो क्या करोगे? बोले सर मशीन को क्या कर सकते हैं हम लोग, धकेल सकते हैं, मतलब सरका सकते हैं, ठीक है। तो वही आंसर इसका है, बाय पुलिंग, ठीक है, एक माली के लिए अपने बगीचे में घास काटने वाली मशीन को चलाने का सबसे आसान तरीका क्या है? बोले उसे खींचने से, क्योंकि तब सामान्य प्रभाव क्या जाता है, घास काटने वाली मशीन के वास्तविक वजन से कम हो जाता है। मतलब यदि हम किसी भी चीज को खींचते हैं, जैसे ट्रॉली बैग, ट्रॉली बैग आप यदि आप कभी स्टेशन से जाते हो तो सिर में रख के थोड़ी लेके जाते हैं उसको, क्यों? बोले सर वजनदार होता है, उसमें क्या लगे रहते हैं चके, उसे आप ढकेलोगे तो आपको उसको कोई भी वजन उसका समझ में नहीं आता है, क्यों? बोले सर खींचने से वजन क्या हो जाता है, किसी भी चीज को कम हो जाता है, ठीक है। ये नियम आपने पढ़ा होगा, खींचने का नियम, ये वाला जो नियम पढ़ा था हमने, ये जो नियम है खींचने का, इससे वजन क्या हो जाता है बच्चों, कम हो जाता है, याद रखिएगा आप लोग। तो by pulling it since the normal reaction then is less than the actual weight of the lawn mover, याद रखेंगे। बाकी सारे ऑप्शन क्या है आपके, गलत ऑप्शन है बच्चों। तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन था कि किसी भी चीज को यदि खींचते हैं, कभी भी यदि आपसे पूछे वो कि भाई किसी भी चीज को यदि क्या करना है आपको, ठीक है, बगीचे में घास काटने वाली मशीन को चलाना है, यदि आपको मशीन को चलाना है तो उसको क्या करो आप, ठीक है, उसको आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, खींचना पड़ेगा, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, the simple and the cheapest device use to take out liquid from the a large tank which is not, having any outlet is. सबसे सरल सस्ता उपकरण जो होता है वो बिना किसी नि-, निकास द्वार वाले एक बड़े टैंक से तरल निकालने के लिए उपयोग किया जाता है। तो आप बच्चों आपको सबको पता है भाई पवन चक्की का उपयोग बिजली बनाने के लिए किया जाता है। इलेक्ट्रिक मोटर और पंप, ठीक है, पानी खींचने का काम करते हैं। सोलर पंप ये भी बिजली बनाता है। तो ये पवन चक्की, सोलर पंप, ये बिजली बनाने वाली चीज़ें हो गई। इलेक्ट्रिक मोटर और पंप बच्चों क्या हो जाता है आपका, पानी खींचने के काम करते हैं पंप वगैरह। साइफन एक चीज़ होती है, आपने देखा होगा बच्चों, जैसे यदि मैं आपसे बात करूं कि जो बार्बर होता है, जो नाई होता है, आपके बालों को क्या करता है बच्चों, पहले गीला करता है। तो किससे करता है? बोले सर उसके पास में एक क्या रहता है, पंप लगा रहता है इस टाइप से, उसके पास में एक बोतल रहती है, उस बोतल में उसके पास में एक पंप लगा रहता है जिसमें पानी भरा हुआ होता है और इस टाइप से इसका स्प्रे बना होता है, इसे पिचकारी टाइप का, और जो पानी को क्या करता है, नीचे पानी भरा हुआ था उस पानी को क्या करता है बच्चों, फुहारे के थ्रू आपके सिर पर मारता है। तो वो क्या है, साइफन का एग्जाम्पल है, जो किसी भी चीज को क्या करता है बच्चों, नीचे से ऊपर की ओर लेकर आता है। जैसे आपकी बोरिंग मशीन हुई, वो भी किसका एग्जाम्पल है, बोरिंग मशीन में नीचे का पानी कहाँ आता है, ऊपर आता है, साइफन का एग्जाम्पल है। मान के चलिए आपके घर में टोटी वाला नल लगा हुआ है, ठीक है, जिसमें पानी क्या आता है बच्चों आपका, ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर की ओर जाता है, तो वो कौन करता है बच्चों, साइफन करता है। ये साइफन का एग्जाम्पल है बच्चों। ये देखिए नीचे की चीज कहाँ पहुंचा देगा बच्चों, ऊपर, या ऊपर की चीज को कहाँ पहुंचा देगा, वो नीचे पहुंचा देगा। तो ये एग्जाम्पल जो है बच्चों किसका एग्जाम्पल है, साइफन का एग्जाम्पल है। आई होप आपको हमारा वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं इसी तरीके के अन्य वीडियो में, और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। ओके बच्चों, बाय बाय।